Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने government budget and the economy chapter को आगे बढ़ाएंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने इसमें देखा था कि जब भी Government Budget को पेश करती है, यानी कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर बजट को जब पेश करते हैं तो उस बजट के दो पार्ट्स होते हैं, यानी कि दो कंपोनेंट्स होते हैं। पहला Revenue Budget, दूसरा कैपिटल बजट। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है, जल्दी से सब्सक्राइब करो और न्यू वीडियोस के लिए आपको बेल आइकन प्रेस करना पड़ेगा, ठीक है, और उसमें ऑल को सिलेक्ट करना पड़ेगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन आ सके। और इसके अलावा आप अपनी डाउट मेरे से पूछ सकते हो इंस्टाग्राम पर, मेरी आईडी है Tabita massey, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। अब स्टार्ट करते हैं फाइनली। आप देखो गाइस, मैंने आपको बताया बजट को दो पार्ट्स में लाया जाता है, यानी कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जो बजट लेके आते हैं उसमें पहला बजट Revenue Budget होता है, दूसरा कैपिटल बजट होता है। कैपिटल बजट हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, लेकिन कैपिटल बजट होता जो है ना गाइस, वो एसेट और लाइबिलिटी से जुड़ा है, लेकिन Revenue Budget इनकम से जुड़ा है, इनकम से जुड़ा है, ठीक है। अब बजट में हमने क्या देखा, नॉर्मल बजट क्या होता है जिसमें गवर्नमेंट अपने रिसीट, उसको कहाँ से पैसा मिलने वाला है और खर्चों को शो करती है। Revenue Budget में रेवेन्यू रिसीट और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को शो किया जाता है, यानी कि कहाँ से उसको रेवेन्यू मींस इनकम होने वाली है और वो कहाँ खर्च करने वाली है, दैट इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब गाइस गवर्नमेंट को जो रेवेन्यू रिसीट मिलती है, यानी कि जो उसको इनकम मिलती है, राइट, इसका उसके एसेट और लाइबिलिटी से कोई रिलेशन नहीं है, ये उसकी इनकम है। लाइक मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी एग्जांपल दिया कि अगर मैं जॉब करती हूँ और मुझे इनकम मिलती है तो जो इनकम मुझे मिल रही है उसका मेरे एसेट और लाइबिलिटी से कोई रिलेशन नहीं होता। यानी कि अगर मैं जॉब ना करूं, घर पे रहूं और मुझे पैसा चाहिए तो या तो मैं अपने एसेट को बेचूंगी तब मेरे पास पैसा आएगा, या मैं किसी से उधार मांगूंगी, लाइबिलिटी को बढ़ा दूंगी तब पैसा आएगा। लेकिन अगर मैं जॉब करूंगी तो मुझे तो ना तो अपना एसेट बेचने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही अपनी लाइबिलिटी को बढ़ाने की ज़रूरत है, ना मुझे लोन लेने की ज़रूरत पड़ेगी या उधार लेने की। That is called revenue expenditure. Revenue expenditure से ना तो, uh, revenue receipt, sorry revenue receipt, revenue receipt से हमारे एसेट कम नहीं होते, यानी कि ये आपको जब इनकम होती है तो आप कोई एसेट नहीं बेच रहे हो, ये आपको जब इनकम रिसीट होती है तो आप कोई लोन नहीं ले रहे, बल्कि आप काम कर रहे हो और कमा रहे हो। तो गवर्नमेंट को भी रेवेन्यू रिसीट होती है जिसका एसेट और लाइबिलिटी से कोई लेना देना नहीं है, कोई एसेट नहीं बेचना पड़ता, कोई लाइबिलिटी उधार नहीं लेना पड़ता, फिर भी इनकम होती है। तो कहाँ से हो रही है भाई ये इनकम? तो आप लोगों को सबको पता है गवर्नमेंट का जो मेन सोर्स ऑफ इनकम होता है गाइस, वो होता है टैक्स, टैक्स रेवेन्यू, ठीक है। और दूसरा नॉन टैक्स रेवेन्यू। बहुत सारे अदर सोर्सेज भी हैं टैक्स के अलावा जहां से गवर्नमेंट पैसा कमाती है। तो सबसे पहले टैक्स को पकड़ते हैं। देखो गाइस, टैक्स जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स एक होता है आपका इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स कौन सा होता है? जिस बंदे पर लगाया जाता है उसी को पे करना पड़ता है। लाइक like हमारा इनकम टैक्स हमारी इनकम पे लगता है and we we will have to pay that amount, ठीक है, कोई और नहीं पे करेगा, that is called direct tax. हमारे प्रॉपर्टी पे लगेगा, हमें ही पे करना है, तो उसे डायरेक्ट टैक्स कहते हैं, जो उस इंडिविजुअल या कंपनी जिस पर लगाया जाता है उसी को पे करना होता है। तो इसमें गाइस जिसके ऊपर वो एक्चुअल में हम इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक तो होता है हमारा एक्चुअल बर्डन और एक होता है लाइबिलिटी टू पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक्चुअल बर्डन भी मेरे पे आया, टैक्स भी मेरे पे लगा और लाइबिलिटी भी मेरी ही थी पे करने की, तो दोनों चीजें मेरी रहती है डायरेक्ट टैक्स में। इनडायरेक्ट टैक्स कौन सा होता है? इनडायरेक्ट टैक्स होता है लाइक जीएसटी, है ना। जो इनडायरेक्ट टैक्स है, अगर आपने सामान खरीदा तो आपने टैक्स किसको दिया? सेलर को दिया। अब सेलर गवर्नमेंट को पे करता है, राइट। तो अब जब सेलर गवर्नमेंट को पे करेगा तो लाइबिलिटी जो है पे करने की टैक्स की वो सेलर की हो गई, लेकिन एक्चुअल बर्डन था किसका? मतलब मैंने पे किया, मैंने कोई सामान खरीदा तो टैक्स तो मैंने दिया है, ठीक है। तो बायर ने एक्चुअल में टैक्स पे किया, बट लाइबिलिटी किसके ऊपर आ गई पे करने की? सेलर, क्योंकि बायर टैक्स किसको देके चला गया? सेलर को। That is called that is called indirect tax. यानी कि हम डायरेक्टली गवर्नमेंट को हम नहीं देते, सेलर जिससे हमने सामान खरीदा है हमने उसको टैक्स दे दिया, अब वो गवर्नमेंट को देगा, that is called indirect tax. तो इस वाले केस में एक्चुअल बर्डन यानी कि इंसिडेंस जो होता है परचेज का वो किसी और के साथ होता है, लाइबिलिटी जो पे करने की होती है वो सेलर की होती है, तो वो किसी और की होती है, सेम पर्सन की नहीं होती, ठीक है। ये दोनों में बेसिक डिफरेंस है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्स में, राइट। अब गाइस आगे बढ़ते हैं, इसके अलावा गवर्नमेंट को देखो टैक्स तो है, उनसे इनकम होती है गवर्नमेंट को। जैसे हमने यहाँ पे कौन कौन से टैक्स देख लिए, इनकम टैक्स देख लिया, वेल्थ टैक्स देख लिया, आपके प्रॉपर्टी टैक्स देख लिया, काफ़ी सारे। और इनडायरेक्ट टैक्स में आपका जीएसटी, अब तो सब एक ही टैक्स कर दिया गया है, जीएसटी कर दिया गया है, तो इनडायरेक्ट टैक्स भी देख लिया। लेकिन इसके अलावा भी गवर्नमेंट को बहुत सारी इनकम होती है। कहाँ से होती है वो इनकम? तो वो यहाँ पे मैंने नाइन पॉइंट्स हैं जहाँ से गवर्नमेंट को इनकम होती है। तो पहला है इंटरेस्ट। इंटरेस्ट बोले तो गवर्नमेंट देखो पैसा कमाती है कहाँ से? इंटरेस्ट से। जो गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट, हमारी हमारे देश की गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को उधार देती है पैसा, पब्लिक को उधार देती है, तो उनसे जो इंटरेस्ट आता है यानी कि जो लोन देती है उस पर जो इंटरेस्ट आता है वो क्या है? इनकी इनकम है। कमाना ही कमाना है, आना ही आना है इंटरेस्ट। वो गवर्नमेंट कोई काम करने नहीं जा रही, बल्कि वो उसके पास अपने आप खुद ब खुद पैसा चल के आ रहा है क्योंकि उसने लोन दे रखा है, right. That is called interest. Profit and dividend, government को प्रॉफिट एंड डिविडेंड भी उसकी इनकम है। अब प्रॉफिट एंड डिविडेंड कहाँ से होगा भाई? अगर गवर्नमेंट ने कहीं इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो उसे डिविडेंड मिलेगा, यानी कि शेयर्स पर जो मिलता है। और प्रॉफिट यानी कि अगर उसका जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स है, जैसे रेलवे वगैरह है, वहाँ वो प्रॉफिट में चला गया तो भी गवर्नमेंट को इनकम हो गई, तो that is profit and dividend, ठीक है। तो जो गवर्नमेंट की बेसिकली गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है वहाँ से गवर्नमेंट को पैसा मिल रहा है। थर्ड, फीस। अब फीस कौन सी गाइस? फीस बहुत सारी है, लाइक रजिस्ट्रेशन हमें फ़ी पे करनी पड़ती है, आप कोई हॉल बुक कराते हो, आप कुछ भी काम करते हो, आपको हर जगह कोर्ट की फीस पे करनी पड़ती है। दैट इज द फीस जो गवर्नमेंट के लिए एक इनकम सोर्स होता है कि आपको कोई भी काम कराना है यार, उसके लिए आपको पैसा भरना ही भरना है। अब वो गवर्नमेंट के ही खाते में जाता है। एक तो पैसा हम भरते हैं करप्शन के तौर पर जो रिश्वत देते हैं, जो कि गलत है, लेकिन जो एक डायरेक्टली गवर्नमेंट हमसे मांगती है, भैया तुम काम करा रहे हो, अगर तुम्हें ये हॉल बुक कराना है, ये पार्क बुक कराना है, you have to pay some amount, तो दैट इज कॉल्ड फीस। इसके बाद फोर्थ, लाइसेंस फीस। ये नॉर्मल फीस से अलग है। लाइसेंस फीस गाइस कौन सी होती है? आपको लाइसेंस बनाना होता है टू व्हीलर का, व्हीकल का, उसके लिए जो हम फी पे करते हैं वो लाइसेंस फीस कहलाती है। गन रखनी है, उसके लिए जो लाइसेंस देते हैं उसे उसे लाइसेंस फी कहते हैं, लेनी नहीं चाहिए, गलत बात है। उसके बाद आते हैं गाइस फीस एंड पेनल्टी। इनसे तो हमारा बहुत ज़्यादा नज़दीकी का रिश्ता है। पेनल्टीज और फीस कौन सी है गाइस? ये जो हमारे चालान कटते हैं, यानी कि हेलमेट ना लगाने का चालान, यानी कि रेड लाइट जंप करने का चालान, जो कि ऑफकोर्स हम लोगों की तरफ से गलती होती है, बट इसका हमारा बहुत नज़दीकी का रिश्ता है क्योंकि कटते ही रहते हैं। सो, ये भी किसके पास जाता है रेवेन्यू? गवर्नमेंट के पास। इसके बाद और कौन सा गवर्नमेंट को बेनिफिट होता है गाइस? एस्चीट्स। एस्चीट्स क्या होता है? E S C H E A T S. कोई किसी को चीट नहीं कर रहा, ये वो वाला चीट नहीं है। यहाँ पे एस्चीट का मतलब होता है गाइस, जब कोई पर्सन की डेथ हो जाती है और वो अपनी प्रॉपर्टी पीछे छोड़ के चला जाता है बेनाम, किसी के नाम नहीं करी होती, तो उस पर हक किसका है? गवर्नमेंट का है। तो ऐसी प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा होती है। कई बार जो हमने देखा है ऐसा कि किसी की कोठी थी, भाई वो बंदा मर गया, अब कोठी छोड़ के भाई हमारे नाम ही कर जाता, बट किसी के नाम नहीं करके गया, तो वो किसकी है? गवर्नमेंट की है। दैट इज कॉल्ड एस्चीट्स। उसके बाद आता है guys gifts and grants. Gifts and grants क्या होते हैं? जो गवर्नमेंट को भाई कहीं ना कहीं से हेल्प मिलती है, एड मिलती है, फॉरेन से भी मिलती है, तो या फिर डोनेशन के रूप में यहाँ पे मिलता है, तो ये भी गवर्नमेंट की क्या है, एक रेवेन्यू है। इस समय पर कोविड नाइन्टीन के समय पर बहुत पैसा लोगों ने दान में दिया है गवर्नमेंट के लिए, ताकि गवर्नमेंट खर्चा करे लोगों के ऊपर, तो that is gifts and grants. उसके बाद है फोरफीचर। कई बार क्या होता है गाइस, गवर्नमेंट फोरफीट का फोरफीचर का अब आपके साथ अच्छा रिलेशन बन गया होगा शेयर चैप्टर पढ़ने के बाद Accounts में, राइट। तो फोरफीचर क्या होता है, जब भी गवर्नमेंट किसी की uh, कोई भी प्रॉपर्टी जब्त कर लेती है, कोई भी व्हीकल जब्त कर लेती है, तो उसे फोरफीचर कहा जाता है। तो ये भी एक तरीके से गवर्नमेंट के लिए इनकम बन जाती है, क्योंकि अब उस पर किसका हक है, गवर्नमेंट का।
इसके बाद आता है guys special assessment. Special assessment क्या होता है कि गवर्नमेंट को पैसा मिलता है कहाँ से? देखो, अगर गवर्नमेंट कोई भी डेवलपमेंट करती है, लाइक, अ, मेरे घर के सामने मेट्रो बना दिया या मेट्रो स्टेशन बना दिया, तो मेरे घर की प्रॉपर्टी के रेट बढ़ जाएंगे, तो उसमें मुझे गवर्नमेंट को हिस्सा देना पड़ेगा। तो जब भी कोई डेवलपमेंट होती है और हमारी प्रॉपर्टी के रेट्स बढ़ जाते हैं तो we have to pay some amount to government, because government की वजह से उसके रेट एक लिमिट से ज़्यादा बढ़ गए, क्योंकि वहाँ पे मेट्रो स्टेशन बढ़ गया, अदरवाइज रेट सामान्य रहते, बट सामान्य नहीं रहे, वो एक अलग लेवल पर पहुंच गए, तो हमें गवर्नमेंट को कुछ अमाउंट पे करना पड़ता है, that is called special assessment. तो देयर आर मेनी सोर्स जो गवर्नमेंट को सिर्फ टैक्स से ही नहीं बल्कि नॉन टैक्स रेवेन्यू भी होता है, जो हमने ये पढ़ा, ठीक है। तो गवर्नमेंट के गाइस बहुत सारे सोर्स हैं जहाँ से उसे इनकम होती है। अब वो खर्चे कहाँ कहाँ करती है गाइस? गवर्नमेंट खर्चे करती है अपने बिजनेसेस को चलाने के लिए, उसकी सैलरी देने के लिए, पेंशन्स देने के लिए, अपने जैसे अब रेलवे वगैरह है उसको मैनेज करने के लिए, सो गवर्नमेंट खर्चे भी करती है। जो ये रोड पे हमारे लाइट्स जल रही होती हैं, हमें जो इतनी सुविधाएं दी जाती है, ये गवर्नमेंट के खर्चे ही हैं। तो गवर्नमेंट उस पर खर्चे भी करती है, कमाती है, हमसे ही लेती है, हम ही पर खर्च करती है। तो एक्सपेंडिचर भी बहुत सारे होते हैं। तो ये जो एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट करती है, जो खर्चा करती है, वो गवर्नमेंट का कोई एसेट नहीं बनाता। मतलब गवर्नमेंट पैसा खर्च कर रही है अगर रोड पर लाइट जलाकर, तो गवर्नमेंट की कोई प्रॉपर्टी नहीं बनती, तो कोई एसेट नहीं बढ़ता, ना ही गवर्नमेंट की कोई लाइबिलिटी कम होती कि उसका लोन कम हो रहा है। ये खर्चा उसको च-, करना ही करना है देश को चलाने के लिए, सैलरी अपने डिपार्टमेंट्स को देनी ही देनी है देश को चलाने के लिए। तो that is the revenue expenditure, जो एक रिकरिंग नेचर का होता है, यानी कि करना है, हर बार करना है, ये नहीं कई साल में एक बार कर दिया या दस साल में एक बार कर दिया। Every month government should do this, हर महीने आपको ये खर्चा करना ही पड़ता, करना पड़ता है। तो इसे हम कौन से एक्सपेंडिचर बोलते हैं? Revenue expenditure. I hope guys आपको ये वीडियो समझ आई होगी, जो कि बहुत आसान थी और बहुत इंटरेस्टिंग थी। ज़रूर एक बार बुक से रीड करना और क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट, और अपने डाउट आप मेरे से पूछ लेना। Thank you.